स्वागत है मित्रों आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल ILECTRONICSTUDY में। नमस्कार। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रतिदर्श या मॉडल प्रश्न पत्र शिक्षण अधिगम के सिद्धांत। इसके तहत हम बात करेंगे आज भाग दो के बारे में। भाग एक के बारे में मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ, कुछ नंबर ऑफ क्वेश्चंस थे उनके बारे में जो है हम बात कर चुके हैं। आज उसके आगे के क्वेश्चंस देखेंगे जिसमें आपके जो अति लघुत्तरीय प्रश्न हैं और जो लघुत्तरीय प्रश्न है दोनों इसमें सम्मिलित हैं, शामिल हैं। तो चलिए इसमें शुरू करते हैं। इसमें उसके आगे के जो क्वेश्चन है उसमें दिया हुआ है विवरण और वर्णन प्रविधियों में अंतर बताइए। प्रविधि मतलब मैं टेक्निक की बात कर रहा हूँ, ठीक है। आगे जो अगला सवाल है इसमें क्वेश्चन है वो है व्याख्यान प्रविधि का मुख्य उद्देश्य क्या है, यानी कि जो डेमोन्स्ट्रेशन टेक्निक होती है उसके उद्देश्य के बारे में पूछा है इसमें। यह विधि किस स्तर की कक्षाओं हेतु उपयोगी होती है, कहने का मतलब है व्याख्यान विधि को आप बताइए उसका उद्देश्य क्या है, साथ में किन किस स्तर की कक्षाओं के लिए जो व्याख्यान प्रविधि है यानी डेमोन्स्ट्रेशन टेक्निक है वो यूज़ की जाती है। आगे इसमें है निरीक्षण अवलोकन विधि की विशेषता पर प्रकाश डालिए। इंस्पेक्शन और ऑब्जर्वेशन मेथड इसको बोलेंगे, ठीक है। इंस्पेक्शन ऑब्जर्वेशन मेथड की विशेषता पर जो है को बताना है आपको। नेक्स्ट है इसमें खेल विधि का अर्थ एवं सिद्धांत बताइए, आवश्यकता क्या है वो भी बताना है। अगला इसमें है प्रयोग प्रदर्शन युक्ति से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। प्रयोग प्रदर्शन युक्ति से आप क्या समझते हैं। तो याद रहे मित्रों, जब भी हम साइंस सब्जेक्ट की या विज्ञान विषय की बात करते हैं तो उसमें प्रयोग प्रदर्शन जो है ये मे, मे, जो विधि है वो यूज़ की जाती है, ठीक है, जो युक्ति है वो यूज़ की जाती है। किसी भी चीज़ को जो है प्रयोग करके उसको डेमोन्स्ट्रेट करना, बताना, ठीक है, तो वो आपका साइंस में आता है। नेक्स्ट बात करते हैं इसमें डाल्टन पद्धति का अर्थ बताइए। तो करके सीखने वाले उसमें या खेल पद्धतियों की अगर बात की जाए तो डाल्टन का, का नाम आता है, प्रोजेक्ट विधि है, डाल्टन विधि है, किंडरगार्टन है उसी में जो है, ठीक है। मेरिया मॉन्टेसरी, मॉन्टेसरी की मेरिया मॉन्टेसरी विधि है जो है, मेरिया मॉन्टेसरी की मॉन्टेसरी विधि, तो ये सारी जो है आती हैं, उसी में आपकी डाल्टन पद्धति भी आती है। नेक्स्ट है इसमें प्रश्नोत्तर प्रविधि के कितने सोपान हैं, मतलब नंबर ऑफ स्टेप्स की बात की है, तो प्रश्नोत्तर प्रविधि के आपको आपको सोपान बताने हैं। नेक्स्ट है इसमें किंडरगार्टन पद्धति क्या है, इसमें क्या होता है वो बताना है। अन्वेषण विधि का अर्थ क्या है। आगे देखते हैं इसमें विज्ञान शिक्षण में सर्वाधिक उपयोगी शिक्षण विधि कौन सी है और क्यों। जो भी प्रयोग प्रदर्शन की मैं बात कर रहा था वही थी, और अब इसको अब आपको यहाँ पर रीज़न बताना है क्यों जो है प्रयोग प्रदर्शन विधि ही जो है सर्वोत्तम है। आगे इसमें निरीक्षण विधि का शिक्षण में महत्व बताइए। अगला है उदाहरण प्रविधि की दो उपयोगिता बताइए। उदाहरण प्रविधि की उपयोगिता बतानी है। नेक्स्ट है इसमें क्रियापरक विधि का क्या, क्रियापरक विधि जो है वो क्या होती है, उसके गुण भी आपको बताने हैं। नेक्स्ट है इसमें बाल केंद्रित शिक्षा का अर्थ शिक्षण में इसका महत्व, कहने का मतलब है जब मैं अगर प्राचीन काल या उससे उसके आसपास के ड्यूरेशन की बात करूं तो उसमें शिक्षक केंद्रित शिक्षा थी, ठीक है। अभी क्या है, आधुनिक युग में जो है वो बाल केंद्रित शिक्षा है। आपको जो कहने का अर्थ ये है कि आपको अब जो भी आ, जो टीचिंग जो मेथड है, जो तरीका है, वो बच्चों के हिसाब से आपको करना पड़ेगा, तय करना पड़ेगा, ठीक है। आपको उन्हीं के हिसाब से पढ़ाना पड़ेगा। पहले क्या होता था, शिक्षक अपने हिसाब से ही आके पढ़ा के और चले जाते थे, ठीक है। तो यही अंतर है दोनों में, जो अगर मेजर डिफरेंस की बात की जाए। आगे इसमें है कि अध्यापन आदेशात्मक ना होकर निर्देशात्मक होना चाहिए, इस कथन का आशय बताना है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि आदेश न दे करके आप निर्देश दीजिए बच्चों को जो है, ठीक है, और वही इसमें आपको जो है इस कथन का आशय जो है इसमें बताना है। आगे बात करते हैं इसमें रुचिपूर्ण शिक्षण से आशय क्या है। नेक्स्ट है शाहबाजी सहभागी शिक्षण के दो उद्देश्य बताइए। उसके बाद बहुकक्षा या बहुस्तरीय शिक्षण से क्या आशय है। बहुकक्षा या बहुस्तरीय कहने का मतलब यही है कि कई सारे बच्चों को जो है, मान लीजिए कक्षा एक कक्षा दो के बच्चों को जो है आप एक ही क्लास में बैठ के पढ़ा रहे हो, वो बहुकक्षा में आपका चला जाएगा, ठीक है। बहुस्तरीय भी उसी में, उसी का एक कॉन्सेप्ट है। आगे बात करते हैं इसमें उपचारात्मक शिक्षण से आप क्या समझते हैं। रेमेडियल टीचिंग की बात की है इसमें। उपचारात्मक शिक्षण के बारे में बता चुका हूँ ऑलरेडी जो है अपने वीडियोस में, फिर से बता दूंगा अगर आप लोगों को इसमें कोई दिक्कत है तो मैं फिर से बता दूंगा। आगे इसमें है शिक्षक की आगमन विधि से क्या आशय है। शिक्षक की आगमन विधि, ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगमन विधि का नाम बहुत कम ही देखने को मिलता है। अब इसमें है शिक्षक की आगमन विधि का क्या मतलब है, ठीक है। फिर उसके बाद है दक्षता आधारित विधि के सोपान सोपान। उसके बाद है गतिविधि किसे बोलते हैं, सूक्ष्म शिक्षण का अर्थ एवं परिभाषा, इसके मूलभूत सिद्धांत। तो सूक्ष्म शिक्षण के बारे में मैं ऑलरेडी एक वीडियो में बता चुका हूं, आप वहां पर प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं वहां से। पुनर्बलन के प्रकार पूछा, रीइंफोर्समेंट यानी टाइप ऑफ रीइंफोर्समेंट, पुनर्बलन, पुनर्बलन मतलब होता है पुनः बल देना, ठीक है, फिर से जो है प्रोत्साहित करना कुछ भी अच्छा करने के लिए, वही पुनर्बलन होता है। खेल पर आधारित दो शिक्षण प्रविधियों का उल्लेख कीजिए। उसके बाद है शिक्षण कौशल से आशय और समीक्षा कीजिए। कौशल प्रस्तावना कैसे तैयार करते हैं, कौशल पाठ प्रस्तावना एग्जैक्टली ये, ठीक है, कौशल पाठ प्रस्तावना कैसे तैयार करते हैं। अच्छे प्रश्न के गुण बताइए, अच्छे प्रश्न की विशेषताएं बतानी है आपको। श्यामपट्ट लेखन कौशल की शिक्षण में उपयोगिता। उसके बाद है शिक्षण कौशलों से एकीकरण का अर्थ या आशय, ठीक है। और उसके बाद है दृष्टांत प्रयोग के माध्यम कौन कौन से हैं। दृष्टांत प्रयोग की बात कर रहा है, दैट मीन्स ये एग्जाम्पल जो है प्रविधि विधि का प्रयोग कर रहा है, ठीक है। आप एग्जा दृष्टांत मतलब एग्जाम्पल के माध्यम से आप बताएं, ठीक है। तो उसके माध्यम यानी कि जो आप शाब्दिक और अशाब्दिक दोनों बता सकते हैं इसमें। नेक्स्ट है इसमें उद्दीपन परिवर्तन कौशल की परिभाषा बताइए, ये भी महत्वपूर्ण सवाल है। नेक्स्ट है इसमें पुनर्बलन का अर्थ बताते हुए इसकी उपयोगिता बतानी है। आनंदवादी सिद्धांत क्या है, हेडोनिस्टिक प्रिंसिपल क्या होता है। तो आप जब भी पुनर्बलन की बात करेंगे तो हेडोनिस्टिक प्रिंसिपल उसी में आता है, ठीक है। आप इसको भी बात कर सकते हैं, इसके बारे में भी देख सकते हैं हेडोनिस्टिक प्रिंसिपल।
अपेक्षित अधिगम स्तर की संकल्पना, ठीक है, यानी कि एक्सपेक्टेड लर्निंग लेवल, यानी concept of expected learning level और उसके आ, उसको प्राप्ति हेतु किए गए प्रयास क्या हैं वो आपको बताने हैं। नेक्स्ट इसमें श्रव्य दृश्य सामग्री का उल्लेख कीजिए, ऑडियो विजुअल एड्स की बात की है इसमें। बहुउद्देशीय शिक्षण सामग्री से आशय, तो वो आपको इसमें बताना है, ठीक है। तो मित्रों ये थी बात जो है शिक्षण अधिगम के सिद्धांत के प्रतिदर्श यानी मॉडल प्रश्न पत्र के भाग दो के बारे में। मित्रों आप सभी से अनुरोध है कि अगर आपको कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है, ऐसे ही बहुत सारे कंटेंट से एग्जाम भी आपके नज़दीक आ रहे हैं, ठीक है, अगर ऐसे लेकर के चला जाए कि स्टार्टिंग के उसमें से तो काफ़ी वक्त लगेगा उसको जो है एक्सप्लेन करने में, बताने में। तो अगर आपको कोई टॉपिक नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट में आप ज़रूर बताएं, वहाँ पर मैं उसको जो है लेकर के एक वीडियो बना करके मैं बता दूंगा उसमें, ठीक है। तो आ, मिलते हैं मित्रों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।